नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सरकारी स्कूलों का होगा विलय। राज्य के सरकारी स्कूलों का एक बार फिर से विलय होगा। बता दें, वैसे अलग अलग स्कूल जो एक ही कैंपस में चल रहे हैं उन्हें मिलाकर एक स्कूल किया जाएगा। वहीं वैसे स्कूल जो अगल बगल स्थित हैं उन्हें भी एक स्कूल में बदला जाएगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। शिक्षा विभाग ने सभी जिलों से इसकी रिपोर्ट तलब की है। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर जानकारी मांगी है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि आज रांची में मौसम मुख्य रूप से साफ रहेगा। दिन में हल्के बादल देखे जा सकते हैं। वहीं मौसम विभाग के अनुसार राज्य से मानसून की वापसी के लिए 6 अक्टूबर से अनुकूल परिस्थितियां बन रही है। एक कम दबाव का एंटी साइक्लोनिक क्षेत्र राज्य के ऊपर बना हुआ है। इसके 5 अक्टूबर से सक्रिय होने की संभावना है। इसके कारण राज्य में मानसून की वापसी शुरू होगी। सरकारी स्कूलों के शिक्षक बिना लोकेशन बताए नहीं बना सकेंगे हाजिरी। बिना लोकेशन बताए अब सरकारी स्कूलों के शिक्षकों की हाजिरी नहीं बन सकेगी। झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा इसके लिए ई विद्या वाहिनी सॉफ्टवेयर में आवश्यक बदलाव किया गया है। इसके तहत शिक्षकों को अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए लोकेशन बताना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके लिए विद्यालयों को टैब उपलब्ध कराया गया है। बता दें, झारखंड के सरकारी स्कूलों के शिक्षक अब बिना अपना लोकेशन बताए हाजिरी नहीं बना सकेंगे। झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा इसके लिए ई विद्यावाहिनी सॉफ्टवेयर में आवश्यक बदलाव किया गया है। झारखंड के 250 स्कूलों में शुरू होगी जनजातीय भाषा में पढ़ाई। झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों को उनकी मातृत्व भाषा में शिक्षा मिलेगी, जिसकी तैयारी जारी है। प्रथम चरण में राज्य के छह जिलों पश्चिमी सिंहभूम, गुमला, साहेबगंज, सिमडेगा, लोहरदगा व खूंटी जिला में पढ़ाई शुरू होगी। इन जिलों के 250 स्कूलों में संथाली, हो, मुंडारी, कुड़ुख और खड़िया यानी पाँच जनजातीय भाषा में पढ़ाई होगी। इन स्कूलों में कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों को पढ़ाने की तैयारी है। इसके लिए किताब भी तैयार किया गया है। मिड डे मील में अब चावल के साथ दाल, तेल, मसाला भी देगी सरकार। राज्य सरकार प्रधानमंत्री पोषण योजना के तहत राज्य के 33 लाख बच्चों को चावल के पैकेट के साथ दाल, तेल, मसाला और नमक के साथ राशन भी देगी। बता दें, बच्चों को 134 दिनों के लिए पैकेट बनाकर सूखा राशन दिया जाएगा। इसमें अरहर दाल, सरसों तेल, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर तथा नमक शामिल रहेगा। बता दें, कोरोना के कारण स्कूल बंद रहने के कारण बच्चों को प्रतिपूर्ति के रूप में सूखा राशन दिया जा रहा है।
दुर्गा पूजा को लेकर सुरक्षा व्यवस्था के लिए रांची पुलिस ने तैयार किया एक्शन प्लान। झारखंड की राजधानी रांची में दुर्गा पूजा के दौरान विधि व्यवस्था की समस्या से निपटने के लिए सुरक्षा के दृष्टिकोण से रांची पुलिस ने तैयारी शुरू कर दी है। इसे लेकर सिटी एसपी सौरभ ने कार्रवाई के लिए छह बिंदु पर एक्शन प्लान तैयार किया है। इस संदर्भ में उन्होंने राजधानी के सभी थाना प्रभारियों से रिपोर्ट मांगी है। पहले बिंदु में सांप्रदायिक गड़बड़ी करने वाले संभावित लोगों की जानकारी मांगी गई है। ऐसे लोगों का आपराधिक इतिहास बताने को कहा गया है। इस बार भी नहीं जलेंगे रावण के पुतले। पिछले साल की तरह इस साल भी कोरोना के कारण रावण दहन का आयोजन नहीं किया जाएगा। राजधानी में रावण के पुतला दहन का इतिहास तिहत्तर साल पुराना है। बता दें, रांची में रावण के पुतला दहन की शुरुआत उन्नीस सौ अड़तालीस में की गई थी। यहाँ रावण के पुतला दहन का आयोजन पंजाबियों द्वारा उन्नीस सौ अड़तालीस में पहली बार किया गया था। रांची के रिफ्यूजी कैंप में रह रहे बारह से पंद्रह पंजाबी परिवारों ने विजयदशमी के दिन रावण दहन का कार्यक्रम किया और पहला दशहरा रांची में मनाया। झारखंड सरकार का 10 जिलों में टीकाकरण में रफ्तार बढ़ाने पर निर्णय। राज्य सरकार ने टीकाकरण में पीछे चल रहे 10 जिलों पर विशेष फोकस करने का निर्णय लिया है। इन जिलों में अलग अलग आयु वर्ग के टीकाकरण में लक्ष्य के अनुरूप प्रदर्शन संतोषजनक नहीं है। इसे लेकर इन जिलों के उपायुक्तों व सिविल सर्जनों को इसमें सुधार करते हुए टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने के निर्देश दिए गए हैं। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार पहली डोज के तहत 18 से 44 वर्ष के लोगों के टीकाकरण में गढ़वा तथा गिरिडीह पीछे है। दोनों जिलों में लक्ष्य के अनुरूप महज सैंतीस तथा 40 प्रतिशत ही टीकाकरण हुआ है, जबकि इस आयु वर्ग में पूरे राज्य में चौवन प्रतिशत लोगों को पहली डोज का टीका लग चुका है। सहायक पुलिसकर्मियों ने मुख्यमंत्री को भोजन पर किया आमंत्रित। राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में सहायक पुलिसकर्मियों का अनिश्चितकालीन धरना जारी है। बता दें, सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे हुए हैं। सहायक पुलिसकर्मियों ने राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आमंत्रित किया है और कहा है कि हमारे बीच बैठकर भोजन करें, हमारे दर्द को समझने का प्रयास करें। सहायक पुलिसकर्मियों ने बताया कि हमारी मांगें जायज है, हमारी बहाली नियमावली के अनुसार हुआ है, उस नियमावली को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समझने की कोशिश करें। सहायक पुलिसकर्मियों ने बताया कि तीन साल के बाद सभी बहाल हुए सहायक पुलिसकर्मियों को जिला पुलिस में समायोजित करने की बात कही गई थी, लेकिन अब यह बात सिर्फ हवा हवाई बनकर रह गया है। झारखंड में कोरोना के नौ नए मरीज मिले हैं, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से दो, धनबाद से दो हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अंठानवे है। भारत में इक्कीस हजार छः सौ चौंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख अंठावन हज़ार पाँच सौ सात है।
झारखंड के सिंहभूम में भूकंप, रिक्टर स्केल पर 4.1 रही तीव्रता। झारखंड के सिंहभूम जिले में रविवार की दोपहर भूकंप आया है। बता दें रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 4.1 बताई गई है। हालांकि इस भूकंप में किसी तरह की जान माल की सूचना नहीं मिली है। बता दें रविवार को आए इस भूकंप की पुष्टि नेशनल सेंटर फॉर सेस्मोलॉजी ने की है। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के मुताबिक रविवार दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर सिंहभूम जिले में भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 4.1 मापी गई, लेकिन इस दौरान भूकंप से किसी तरह के नुकसान की खबर नहीं है। चक्रवाती तूफान गुलाब से हजारीबाग में लाखों की फसल बर्बाद। झारखंड के हजारीबाग जिला अंतर्गत बड़कागांव प्रखंड में चक्रवाती तूफान गुलाब ने किसानों की कमर तोड़ दी है। बता दें चक्रवात के कारण बारिश का पानी खेतों में भर जाने के कारण लाखों की खड़ी फसलों का नुकसान हुआ है। इससे किसान काफ़ी परेशान दिख रहे हैं। बड़कागांव के कंडतरी निवासी धर्मनाथ महतो ने बताया कि विगत दिन चक्रवाती तूफान गुलाब के आने से खेत में पानी भर गया, आज तक पानी नहीं सूखा है। इस कारण करीब 20 से 25 एकड़ में लगाए गए मिर्च, टमाटर के पौधे, आलू सब सड़ गए हैं। पारा शिक्षक पारा शिक्षकों के एक गुट झारखंड राज्य प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ ने झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा पारा शिक्षकों के स्थायीकरण तथा वेतनमान को लेकर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को सौंपी गई नियमावली के प्रारूप को संघ के सामने लाने की मांग की है। संघ की राज्य इकाई की रविवार को हुई बैठक में कहा गया कि शिक्षा मंत्री के साथ हुई वार्ता में पारा शिक्षकों के सेवा अस्थायीकरण एवं वेतनमान के लिए बिहार मॉडल लागू करने पर सहमति दी गई थी। मंत्री ने स्पष्ट घोषणा की थी किसी पारा शिक्षक को हटाया नहीं जाएगा। यदि नियमावली में गैर टेट पास या अप्रशिक्षित पारा शिक्षक को हटाने की बात रहती है तो पारा शिक्षक उसका विरोध करेंगे। बीआरपी सीआरपी ने भी पारा शिक्षकों की तरह की वेतनमान की मांग। बीआरपी सीआरपी महासंघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने रविवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मिलकर पारा शिक्षकों की तरह प्रखंड साधन सेवियों एवं संकुल साधन सेवियों के भी अस्थायीकरण तथा वेतनमान देने की मांग की। प्रतिनिधिमंडल ने इसे लेकर मंत्री को ज्ञापन सौंपा। इस पर मंत्री ने प्रतिनिधिमंडल से दूसरे राज्यों में लागू व्यवस्था की जानकारी ली, साथ ही संबंधित दस्तावेज उपलब्ध कराने को भी कहा। मंत्री ने कहा कि बीआरपी सीआरपी की मांगों पर भी सकारात्मक रूप से विचार किया जाए। बता दें प्रतिनिधिमंडल में पंकज शुक्ला, विनय हलदर, अमर खत्री आदि शामिल थे। प्राथमिक शिक्षकों का प्रमोशन के लिए 15 नवंबर तक का अल्टीमेटम। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ की रविवार को हुई राज्य कार्यकारिणी की बैठक में राज्य में शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों की प्रोन्नति पर लगी रोक हटाने की मांग उठी। तय हुआ कि राज्य सरकार को प्रोन्नति पर लगी रोक हटाने के लिए 15 नवंबर राज्य स्थापना दिवस तक समय दिया जाए। इस अवधि तक प्रोन्नति पर लगी रोक नहीं हटाने पर प्राथमिक शिक्षक आंदोलन शुरू करेंगे।
मेडिकल छात्रों के लिए खुशखबरी, हजारीबाग व पलामू मेडिकल कॉलेज में भी नामांकन। दुमका स्थित फूलो झानो मेडिकल कॉलेज में इस वर्ष सौ सीटों पर नामांकन की अनुमति मिलने के बाद दो अन्य नए मेडिकल कॉलेज पलामू स्थित मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज तथा हजारीबाग स्थित शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज में भी नामांकन मिलने की उम्मीद बढ़ी है। बता दें, विभिन्न कमियों को शीघ्र दूर करने की अंडरटेकिंग दिए जाने के बाद स्वास्थ्य विभाग को उम्मीद है कि नेशनल मेडिकल कमीशन ने इन मेडिकल कॉलेजों में भी नामांकन की अनुमति मिल जाएगी। बिजली कर्मियों को दशहरा से पहले 50 प्रतिशत भुगतान। ऊर्जा विकास निगम के कर्मियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, निगम दुर्गा पूजा से पहले लंबित ओवरटाइम बकाया का आधा राशि 50 प्रतिशत भुगतान कर सकता है। State electric supply workers union और ऊर्जा विकास निगम के महाप्रबंधक के साथ हुई बैठक में यह जानकारी दी गई। अध्यक्ष कन्हैया सिंह ने बताया कि तृतीय वर्ग में चतुर्थवर्गीय कर्मियों की प्रोन्नति पर भी प्रबंधन ने विचार करने का आश्वासन दिया है। प्रबंधन ने मकान भाड़ा से संबंधित आदेश शीघ्र निर्गत करने की जानकारी दी है। फोर जी जमाना में जेलों में अब भी लगा है टू जी जैमर। रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा सहित सभी 28 जेल जैमर फ्री हो गए हैं। बता दें, इससे जेल से ही व्हाट्सएप कॉल कर अपराधी अपना गैंग चला रहे हैं और बाहर अपराध को अंजाम दे रहे हैं। इससे पुलिस को अपराध नियंत्रण में कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, राज्य के कुल 28 जेलों में से 17 जेलों में टू जी जैमर 2008 में लगाए गए थे, जबकि गिरिडीह, देवघर, गोड्डा, मधुपुर, साहिबगंज, राजमहल, पाकुड़, बोकारो और घाटशिला सहित 11 जिलों में कोई जैमर नहीं है। बता दें, 2009 से 10 में थ्री जी मोबाइल सेवा शुरू हुई, जिसके बाद जेलों में लगाए गए टू जी जैमर की क्षमता को थोड़ा बढ़ाकर किसी तरह काम चलाया जा रहा था। गढ़वा एसपी ने दिया लंबित मामलों के शीघ्र निष्पादन का निर्देश। गढ़वा जिले के पुलिस अधीक्षक अंजनी कुमार झा ने शनिवार की शाम चिनिया थाना का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने विभिन्न मामलों की जानकारी ली। पुलिस अधीक्षक ने परिसर में बन रहे नए थाना भवन का निरीक्षण भी किया। उन्होंने कहा कि जल्द ही नए भवन में थाना शिफ्ट हो जाएगा। चिनिया थाना परिसर में लगभग दो करोड़ की लागत से नए थाना भवन का निर्माण किया जा रहा है। इसका निर्माण अंतिम चरण में है। बता दें, एसपी ने कहा कि क्षेत्र में पंचायत चुनाव को लेकर थाना क्षेत्र के संवेदनशील, अति संवेदनशील बूथों की जानकारी ली जा रही है। झारखंड के पूर्व मंत्री हाजी हुसैन को सीएम ने दी श्रद्धांजलि। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रविवार को कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय परिसर में राज्य के पूर्व मंत्री हाजी हुसैन अंसारी को पहली पुण्यतिथि के मौके पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के वरिष्ठ नेता व पूर्व मंत्री हाजी हुसैन अंसारी आज हम सभी के बीच नहीं हैं, परंतु उनके आदर्श और विचार सदैव हमारे दिलों में रहेंगे।
देवघर जिला परिषद के सीटों के आरक्षण पर मुहर, 25 में से 14 सीट महिलाओं के लिए। झारखंड में पंचायत चुनाव छठ पर्व के बाद होने की संभावना है। बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग ने जिला पंचायती राज कार्यालय से भेजे गए देवघर जिला परिषद के 25 सीटों के आरक्षण पर मुहर लगा दी है। नए आरक्षण में देवघर जिला परिषद के 25 सीटों में से 14 सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी गई है। एचईसी प्लांटों के समक्ष धरना प्रदर्शन। वेतन भुगतान की मांग को लेकर एचईसी मजदूर संघ सोमवार से 7 अक्टूबर तक एचईसी मुख्यालय के समक्ष प्रदर्शन और पुतला दहन करेगा। इसके बाद भी वेतन भुगतान नहीं किया गया तो तीनों प्लांटों में उत्पादन बाधित किया जाएगा। संघ की रविवार को हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया। बता दें, संघ के मीडिया प्रभारी सुनील कुमार ने बताया कि संघ कारखानों के हित को देखते हुए अभी बिना उत्पादन बाधित किए ही आंदोलन कर रहा है। अखिल भारतीय आदिवासी धर्म परिषद की बैठक। अखिल भारतीय आदिवासी धर्म परिषद की राष्ट्रीय बैठक रविवार को गांधी पीस फाउंडेशन नई दिल्ली में हुई। बैठक का संचालन राष्ट्रीय महासचिव प्रेम शाही मुंडा ने किया। इस दौरान सात सूत्री प्रस्ताव पारित किया गया। परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष विश्वनाथ पाकड़े ने कहा कि पूरे देश में आदिवासी समाज को आदिवासी धर्म कोड लागू करने के लिए संघर्ष करना होगा। यदि जातिगत जनगणना नहीं होती है तो इस कारण हमारी संख्या का भी पता नहीं चल पाएगा। झारखंड में खाली होगी राज्यसभा की दो सीटें। राज्यसभा इलेक्शन अगले वर्ष होने वाले राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव में झारखंड में दो सीटों के लिए चुनाव होगा। फिलहाल दोनों सीट पर भाजपा का कब्जा है। बता दें, केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी और महेश पोद्दार रिटायर होने वाले हैं। विधानसभा में मौजूदा संख्या बल के हिसाब से भाजपा दोनों सीटों पर कब्जा बरकरार नहीं रख पाएगी। इसमें से एक सीट सत्तारूढ़ गठबंधन यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद के खाते में जाएगी। राजनीतिक गलियारों में इस बात की चर्चा जोरों पर है कि कांग्रेस अपने प्रत्याशी के लिए साथी दलों, खासकर झारखंड मुक्ति मोर्चा पर दबाव बनाएगा। वित्त मंत्री आज बेडो में करेंगे बैठक। झारखंड सरकार के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव सोमवार को बारीडीह पड़हा मैदान में रांची गुमला एनएच तेईस सड़क निर्माण, चौड़ीकरण और बेडो बाईपास सड़क निर्माण में जा रही जमीन को लेकर प्रखंड के रैयतों के साथ बैठक करेंगे। इस दौरान उनके साथ आदिवासी कांग्रेस कमेटी के प्रदेश उपाध्यक्ष सन्नी टोप्पो भी मौजूद रहेंगे। यह जानकारी समाज सेवी कैलाश कुमार ने दी है। उन्होंने प्रखंड की सभी जमीन रैयतों से बैठक में समय पर पहुंचने का आग्रह भी किया है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.